नमस्कार दोस्तों, मैं हूं पंचाकड़ा और आप देख रहे हैं अपना चैनल small house plan. दोस्तों आज हम बात करने वाले हैं 100 गज में अगर आप मकान बनाना चाहते हैं, 100 गज में घर कैसे बनाया जा सके, क्योंकि दोस्तों गज भी एक नाप होती है, काफ़ी एरिया में गज चलता है। मैं बताऊंगा इसको स्क्वायर फीट में भी बताऊंगा, लेकिन जो हमारा मेन फोकस टारगेट रहेगा वो 100 गज में घर बनाने के लिए अगर आप चा, चा, चाह रहे हैं, आपके पास 100 गज ज़मीन है, तो कैसे एक बेहतरीन सा घर, लो बजट घर, गुड लुकिंग घर बना सकते हैं। पूरा डिटेल के साथ आज हम डिस्कस करने वाले हैं। वीडियो काफ़ी इंपॉर्टेंट होने वाला है, तो वीडियो को आप पूरा देखिएगा जिससे आपको सारी डिटेल मिल सके। और इस चैनल small house plan को अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो मोबाइल फ़ोन पर दोस्तों बेल आइकन जरूर प्रेस कर दें। अगर आप घर बनवा रहे हैं, आपको घर से संबंधित किसी प्रकार की जानकारी चाहिए तो आप हमें कमेंट सेक्शन में बताइएगा। और नए नए मॉडल्स मैं क्रिएट करता रहता हूं, मैं पेड सर्विस भी चलाता हूं, इसके लिए आप हमें कॉन्टेक्ट कर सकते हैं, नंबर हमारे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। और साथ साथ अगर इस प्लान का टू डी प्लान चाहते हैं तो आप हमारी website small house plan dot com पर जाकर विजिट कर सकते हैं और वहां से इस प्लान का टू डी भी डाउनलोड कर सकते हैं, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो चलो स्टार्ट करते हैं। तो दोस्तों जिस मॉडल में बात कर रहा था ये पूरा मॉडल होने वाला है। आप देख सकते हैं कितना खूबसूरत और बेहतरीन सा 100 गज में बना हुआ है। 100 गज में पूरा मकान मैंने डिफाइन किया है और इसके फ्रंट में ही आपका जगह है, बाद बाकी थ्री साइड क्लोज्ड है। अगर आपकी तीनों साइड जगह है तो बहुत ही बेहतरीन आप चारों तरफ से विंडो लगवा सकते हैं और प्रॉपर वेंटिलेशन कर सकते हैं। बट मैंने इस मकान को फ्रंट से ओपन रखा है और इस मकान में सारी वो चीज़ें मिलती हैं जो आप चाहते हैं। एक बेहतरीन सा पोर्च टाइप का डिजाइन, आपको झोपड़ी टाइप का डिजाइन भी देखने को मिलता है, गेस्ट रूम भी देखने को मिलता है, प्रॉपर तरीके से विंडोज वगैरह सारा डिटेल आपको देखने को मिलेगा। तो आप इस मकान को बहुत ही आसानी से, बहुत ही कम बजट में 100 गज में 100 स्क्वायर फीट एरिया में केवल बना सकते हैं। तो चलो डिफाइन करते हैं। तो सबसे पहले मैं इसे जूम करके आपको दिखाना चाहूंगा जिससे आपको इसका रियलिस्टिक व्यू समझ में आ जाए, प्रॉपर तरीके से सारी क्लियर चीजें आपको समझ में आए। तो देख सकते हैं ये आपको एक गुमटी टाइप का डिजाइन दिख रहा होगा जो कि बहुत ही दोस्तों ट्रेंडिंग रहता हर वक्त। और ये पहले गांव का एक डिजाइन हुआ करता था जिसे खपरैल बोला करते हैं, तो उसी का लुक मैंने देने की कोशिश की है। इसे पोर्च भी बोला जा सकता है। तो फ्रंट से सबसे पहले एक गुमटी देखने को मिलेगी जो एक छोटा सा पोर्च है। इधर दोस्तों एक गेस्ट रूम है जहां पर स्टेयर्स हैं, इसी पे मैंने डोर दिया है। डायरेक्ट गेस्ट रूम में आप यहां से एंट्री कर पाएंगे। और एक विंडो, एक बीच में भी मैंने रूम बनाया है, उस पर भी विंडो दिया है। और अब बात करते हैं इसके ग्राउंड फ्लोर की। तो जैसे दोस्तों आप ग्राउंड फ्लोर पर आते हैं तो ये देखिएगा स्टेयर्स के माध्यम से आप ऊपर मेन डोर ये है जहां से आप एंट्री करेंगे और एंट्री करते आपको एक गैलरी नुमा एरिया मिलता है जहां पर आप अंदर जाते हैं घर के। और सबसे पहले आपको एक बड़ा सा बेडरूम मिलेगा जिसमें डोर यहाँ से दिया है। और ये दोस्तों एक बेडरूम जो देख रहे थे ये मैंने केवल बाहर से ही इसमें एंट्री दी है क्योंकि ये गेस्ट रूम है, सिर्फ आप बाहर से ही इसमें आ जा सकते हैं, अंदर से किसी प्रकार का मैंने डोर नहीं दिया। अगर अंदर से भी एक्सेस करना चाहते हैं तो आपको इस वाले लेट बात को हटाना पड़ेगा।
तभी आप इधर डोर लगा पाएंगे, नहीं तो इस गेस्ट रूम में मैंने एक दोस्तों यहाँ पर ये लेट बाथ भी दिया है अटैच, और एक कम ये सभी के लिए लेट बाथ दिया है, और इधर भी एक बेडरूम देखने को मिलेगा जिसका डोर आपको इधर से मिलेगा, और बीचों बीच आपकी स्टेयर्स है, टर्न होंगे और वापस आ जाएंगे, और ये आपका एक बड़ा सा किचन एरिया देखने को मिलता है। तो मॉडल की बात करें तो 3 बेडरूम, 2 लेट बाथ, किचन, स्टेयर्स और एक बेहतरीन सा गैलरी और फ्रंट एलिवेशन का तो आप देख ही सकते हैं कितना खूबसूरत और बेहतरीन तरीके से मैंने चीज़ें डिजाइन की हैं। इस गुमटी को आप देख सकते हैं, इसका डिजाइन देख सकते हैं, कितना पोर्च विला टाइप को एक बेहतरीन सा देखने को मिलेगा। अगर आप ग्रामीण क्षेत्र में हैं, शहरी क्षेत्र में इस मकान को बनाइएगा, आपको सबसे हट के और बेहतरीन लुक देखने को मिलेगा। तो एक ग्राउंड फ्लोर पूरा देख सकते हैं जिसमें 3 बेडरूम्स वगैरह आप देख पा रहे होंगे। इसका टू डी प्लान हमारी website small house plan dot com पर मिल, मिलेगा, आप विजिट करिएगा। सबसे पहले लास्ट फ्लोर की बात करें तो चारों तरफ 3.5 फीट का बाउंड्री वॉल, फ्रंट में एक बेहतरीन से ग्रिल जो कि बहुत ही सिंपल और सोबर आपको देखने को मिलेगी। ये स्टेयर्स को ढकने के लिए गुमटी और डोर और लास्ट में ये छत बनकर रेडी हो जाती है। तो ये ओवरऑल 100 गज में, 100 गज में मकान का नक्शा बनकर रेडी होता है। अगर आपके पास भी 100 गज की जमीन है तो आप इस मॉडल को बनवा सकते हैं। अगर हम बात करें इसको स्क्वायर फीट में कैसे कितना एरिया है वो जानना चाहते हैं तो थर्टी, तीस फीट इसका स्क्वायर, 30 फीट आपका इधर है और इधर की बात करें तो इधर भी 30 फीट है। तो ये ओवरऑल इसके बाद ये एरिया अलग से है, तो अप्रॉक्स 100 गज का एरिया मैंने कवर्ड किया है घर को बनाने में। तो अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आया तो प्लीज लाइक जरूर कर दें। तो दोस्तों मैं ऐसे ही मॉडल आप सभी के लिए, लोगों के लिए लाता रहता हूं, तो इसलिए आप हमारे चैनल स्मॉल हाउस को जरूर एक बार सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन प्रेस कर दें जिससे आप हमारे वीडियो देख सकें। और आप हमें इंस्टाग्राम पर भी फॉलो कर सकते हैं, वहां पर भी हमारा ऑफिशियल, अ, पेज है, वहां पर जाकर सारे वीडियोज़ वगैरह डिटेल मैंने डालता रहता हूँ। तो इस, अ, वीडियो को यहीं समाप्त करूंगा। अगर आप हमारी पेड सर्विस का इस्तेमाल करना चाहते हैं तो उसके लिए डिस्क्रिप्शन में जाइएगा, हमारा व्हाट्सअप नंबर है, वहां पर कॉन्टेक्ट करके आप हमसे बात कर सकते हैं। आपकी रिक्वायरमेंट के अकॉर्डिंग मैं हाउस क्रिएट करूंगा। Thanks for watching.